जय भीम साथियों, दोस्तों, HARJI ART यूट्यूब चैनल में आपका तहे दिल से स्वागत है। और आज मैं आपको बाबा साहब की एक सच्ची कहानी से रूबरू कराऊंगा, जिससे सुनकर आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि एक व्यक्ति के अंदर इतना दिमाग कैसे हो सकता है, कोई महापुरुष इतना दृढ़ निश्चय वाला कैसे हो सकता है। मैं चाहूंगा आप इस वीडियो को पूरा देखिए। जब बाबा साहब पहली बार लंदन से बैरिस्टर बनकर भारत वापस लौटे, जब उन्होंने कोर्ट के अंदर, कचहरी के अंदर कदम रखा, तो कोर्ट के अंदर जितने भी वकील थे सभी ने बाबा साहब को देखकर पहचान लिया कि यह वही है जो महार जाति का व्यक्ति है और यह आज काला कोट पहनकर हमारे कचहरी के अंदर आ गया है। और बाबा साहब अंदर जाकर अपना ठीहा ढूंढने लगे। सबके पास अपना अपना ठीहा होता है बैठने के लिए। जब बाबा साहब को कोई ठिकाना नहीं मिला और बाबा साहब जब ढूंढ रहे थे, तो जो दूसरे वकील थे उन्होंने बाबा साहब को डोंट कसते हुए बोला, उस बाबा को चिढ़ाते हुए कहा, अबे वो बैरिस्टर, तुम तो बहुत पढ़े लिखे विद्वान हो, तुम्हें क्या जरूरत है कचहरी के अंदर बैठने का? तुम कहीं बाहर भी अपना ठीहा लगाओगे तो तुम्हारी दुकान चल जाएगी। लेकिन बाबा साहब ने उसकी वस्ताट मारने को गलत नहीं समझा। बाबा साहब ने उनके बात को बुरा नहीं माना और मुस्कुराते हुए बोला, तुमने सही कहा। और बाबा साहब एक जगह जाकर अपना ठीहा जमाया और साफ सफाई करके वहां बैठ गए। तब बाबा साहब के पास छोटे मोटे केसे आते रहे और रोजी रोटी चलती रही। हल्का फुल्का बिजनेस बढ़ा, कारोबार बढ़ा। और उसी दौरान एक सेठ और सेठानी जिसका इकलौता बेटा था, उसको फांसी की सजा सुनाई गई थी। उस सेठ और सेठानी पूरी मुंबई में कोई ऐसा वकील नहीं छोड़ा जिसके घर वो ना गए हो, जिसके पास भी जाते और जिसको भी फाइल दिखाते, अपने बच्चे की वह मना कर देता है कि आपका बच्चा नहीं बच पाएगा। उसने बहुत पैसा खर्च कर दिया था। उस सेठ ने और सेठ वकील ढूंढता ढूंढता पूरी मुंबई को खंगालता हुआ उसी कचहरी के अंदर आया। सभी ने इनकार कर दिया और कहा, इसका कुछ नहीं हो सकता, तुम्हारे बच्चे को कोई नहीं बचा सकता। उस सेठ ने ऐसे ऐसे बड़े बड़े वकीलों को दिखाया जो कानून को अपना घर मानते थे, जो बोलते थे कानून तो हमारे मुट्ठी में है। सेठ मन से रो रहा था। उसे आशा की एक किरण चाहिए थी बस, क्योंकि उसका इकलौता बेटा जिंदगी और मौत में अटका हुआ था। और जब सेठ ने उस वकील की बात सुनी तो सेठ उसकी बात मानकर वह बाबा साहब के पास पहुंच गया। बाबा साहब के चरणों में गिरकर कहा, हे बैरिस्टर, हे बाबा साहब, मेरे बच्चे को बचा लो। तो बाबा साहब ने सेठ से कहा, उठो, मैं क्या कर सकता हूं, मैं क्या मदद करूंगा तुम्हारी। यह फाइल तुमने कितने ही वकीलों को दिखाया होगा, तुम वही जाओ, मैं क्या कर सकता हूं, मैं तो महार जाति का हूं। सेठ, आप बहुत बड़े वकीलों को दिखाओ। सेठ ने बाबा साहब की शक्ल देखकर कहा, नहीं, अगर मेरे बच्चे को कोई बचा सकता है तो बैरिस्टर आपको, आप बचा सकते हो मेरे बच्चे को, वरना पूरी दुनिया की कोई ताकत मेरे बच्चे को नहीं बचा सकता। बाबा साहब, आप मेरी बात मान लीजिए, मैं तो एक बाप हूं, मैं इस पीड़ा को सहन कर लूंगा।
लेकिन जो उसकी माँ है, जब उसे पता लगेगा कि उसका बच्चा नहीं रहा तो वह भी उसके गम में मर जाएगी। मेरे घर से दो अर्थियां उठेंगी बाबा साहब, दो अर्थियां उठेंगी। मेरा इकलौता पुत्र है, मेरा इतना बड़ा कारोबार, इतना बड़ा बिजनेस है, कौन संभालेगा, क्या करूंगा मैं इसका। जब बाबा साहब ने सुना कि उसकी मां मर जाएगी तो बाबा साहब को वह बात याद आ गई। जब बाबा साहब छोटे थे, बाबा साहब की माता भीमा भाई ने एक बात कही थी कि भीमा, अगर कभी जरूरत पड़े किसी निर्दोष की जान बचाने के लिए, अगर किसी अच्छे काम के लिए झूठ भी बोलना पड़े तो संकोच मत करना भीमा, संकोच मत करना। और बाबा साहब ने फाइल देखी और फाइल देखकर बोला, सेठ ये बताओ, इससे पहले ये फाइल किसी और वकील को तो नहीं दिखाई? सेठ ने बोला, हे बैरिस्टर, ये फाइल दिखाई नहीं। मैं इस फाइल पर इतना पैसा खर्च कर दिया कि किसी की आने वाले तीन पीढ़ियां भी कमा नहीं सकती जितना मैं इस फाइल पर खर्च कर दिया है। बस आप मेरे बच्चे को बचा लीजिए। वह हाथ जोड़कर गिड़गिड़ा रहा था, बाबा साहब के चरणों में गिर रहा था, बाबा साहब के सामने हाथ जोड़कर खड़ा था। बाबा साहब ने उसकी पीड़ा देखकर कहा, जाओ सेठ, मैं तुम्हारे बच्चे का केस लड़ूंगा, जाओ। और जब बाबा साहब माने केस लड़ने के लिए तो वह सेठ बहुत खुश हुआ। उसने बोला, मुझे यकीन है बाबा साहब मेरा बच्चा अब बच जाएगा। जिंदगी और मौत में बस दस दिन का फासला था। फांसी को बस दस दिन बचे थे। कचहरी लगी, अदालत कोर्ट लगा, कोर्ट के अंदर दोनों पक्षों के वकील आए। जब बात बोली गई तो जज बोला, ambedkar तुम कुछ दलील देना चाहोगे? तब बाबा साहब ने बोला, नहीं जज साहब, आप अपना फैसला सुनाए, मैं कुछ नहीं कहूंगा। सेठ यह सुनकर संकोच में आकर वह सोच रहा था कि उसने बोला था कि मैं तेरे बच्चे को बचा लूंगा, लेकिन इसने तो कोर्ट में कुछ दलील ही नहीं दे रहा है। बाबा साहब ने तो बोल दिया, नहीं जज साहब, आप अपना फैसला सुनाओ। वह सेठ मन में कह रहा था, ambedkar तुमने अच्छा नहीं किया बैरिस्टर, मैं बड़े आशा के साथ यह फाइल तुम्हारे पास लेकर आया था। मैं तुम्हारे चेहरे को देखकर बता रहा था कि तुम मेरे बच्चे को बचा लोगे। और जब फांसी की सजा जज ने सुना दी और अपने मौत की सजा नहीं दी थी, इस तरह उस लड़के की जान बच गई। देखिए उनका दिमाग ऐसे थे बाबा साहब ambedkar, और उसी दिन से यह कार्रवाई चली आ रही है सजाए मौत। यदि किसी की मौत की सजा देनी होती है तो सजाए मौत कहा जाता है? यह नहीं कहा जाता कि फांसी की सजा। बाबा साहब ने कहा बस अपने फांसी दी थी, मौत नहीं। और ये दिमाग देखकर सभी बड़े-बड़े वकील जो बाबा साहब पर टोन कसते थे, जो उन्हें अछूत बताते थे, महार जाति के बताते थे, वो लोग चुप हो गए। पर हमारे bhimrao ambedkar और निचले जाति और महिलाओं मजदूरों को अच्छा जीवन देने के लिए बहुत कुछ सहा है, बहुत सारे संघर्ष लड़े हैं। वह मरते दम तक लोगों के भलाई के ही बारे में सोचते रहे। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक करके HARJI ART यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ये वीडियो क्रांतिकारी साथियों के साथ शेयर जरूर करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।
तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय भीम, नमो बुद्धाय।